हेलो फ्रैंड्स मेरे चैनल कुकिंग होबर जमाप का स्वागत है आज हम बनाएंगे एक स्पेशल तरीके से दाल लौकी डाल करके एक तड़के वाली दाल हम बनाएंगे बहुत ही अच्छी लगती है दाल बहुत स्वाथिश्ट लगती है यह दाल बच्चे भी पसंद करते ह हैं बच्चे बड़े सब को बहुत पसंद आती हैं तो आप लोग जरूर बना करके ट्राइब करें वैसे तो बच्चे दाल सब्जी खाने बहुत नख्रे करते हैं लेकिन आप इस तरीके से दाल बनाएंगे न तो इसमें लौकी भी हो जाएगी सब्जी का भी काम करेगा और दाल भी रहेगी तो बच्चे भी खाएंगे तो लोग के लिए भी फायदे मन रहेगा और खा भी लेंगे बहुत ही बड़िया लगती है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं यह मैंने अरहर की दाल लिया है इसको दो तीन वार अच्छे से धोने के बाद मैंने 15 मिनट तक र हल्दी नमक डाल करके थोड़ा सा ऐसे हिला देंगे ताकि थोड़ा मिक्स हो जाए फिर कूकर का ढखकन बंद कर देंगे और गैस पे चढ़ा देंगे इसको पकने के लिए तो इसको हम तीन सीटी आने तक मीडियम फ्लेम पे पकाएंगे बहुत ज्यादा सीटी नहीं लगा है ठंडा होने के बाद मैंने कूकर खोला है तो यह देखिए अलग-अलग दाने दिख रहा है ना इसी तरीके का हमें दाल चाहिए अभी तो हम लेंगे कडाही उसमें डालेंगे घी घी गरम होने के बाद जीरा डालेंगे जीरा चटकने बाद इसमें डाल देंगे हरी मिर्च और लाल मिर्च भी थोड़ा सा डालेंगे इसे तोड़ करके ग्रेट किया हुआ अद्रक और लेसुन डाल देंगे हिंग डालेंगे चला करके भूनेंगे सबको अभी फ्लेम को मैंने लो कर दिया है हर इमिर्ज को मैंने दो टुकडों में ऐसे लंबा-लंबा कट कर लिया है इसी में से ये तड़का थोड़ा सा निकाल लेंगे उपर से अलग से डालने के लिए तो तड़का पैन में मैं अलग से निकाल ले रही हूँ इसलिए मैंने थोड़ा सा जादा घीर डाला था इसमें दो बारतड़का के लिए और अब इसमें डाल देंगे बारीक कटा हुआ प्याज प्याज डाल करके भूनेंगे प्याज ने एक तम बारीक सा कट करके डालें तो बहुत ही बड़ी हाँ लगता है इसमें अब इसमें थोड़े मसाले एट कर लेते हैं तो डालेंगे कास्मीरी लाल मिश पाउडर थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल देंगे, थोड़ा सा गर्मसाला पाउडर डालेंगे, चला लेंगे और अब इसमें डाल देंगे कटेवे टमाटर, तो टमाटर को ही मैंने इसे चोटा-चोटा सा कट कर लिया है, टमाटर को हम अच्छी से गलने तक पकाएंगे, अब इसमे और फिर इसको लो फ्लेम पे बहुत अच्छे से पकाना है टमाटर को बहुत अच्छे से गलाना है। करते तू यह देखे टमाटर अथे से गल रिखी है अब इसमें डालेंगे लौकी clicking को मैंने छील करके दो करके इसका बीज वाला पाथ हटा के एक्दम चोटा-चोटा सा कट कर लिया है यह देख्षे कि इतना चोटा-चोटा सा कट करना है दाल के लिए लौकी डाल करके इसको दो मिनिट तक लो फ्लेम पे भूनेंगे लौकी भी भून गई है अब इसमें दाल डाल देंगे तो ये देखे पहले हमें ऐसा ही दाल चाहिए ऐसे दाने दाल क्योंकि अभी थोड़ा सा कूक करेंगे अगर पहले दाल जादा पकी रहेगी दमगाड़ी सी तो अच्छी नहीं लगेगी दाल ऐसे दाने दर रहेगा तो भी थोड़ा कूक हो जाएगा तो फिर बराबर बढ़िया हो जाएगा डाल करके इसे डाल को चला करके मिक्स कर यह दाल बहुत ही बढ़ेया लगती है चाहिए आप रोटी के साथ खाया राइस के साथ खाया बहुत ही अच्छी लगती है अब इसमें थोड़ा सा उपर से डाल देंगे गरम मसाला थोड़ा सा पहले भी डाले हैं लेकिन अभी भी थोड़ा सा डाल देंगे और थोड़ा सा कर देंगे एक बोल में निकाल लेते हैं अब इसमें डाल देंगे हरा धनिया थोड़ा सा बारी अब देंगे जो ऑचा देंगे इसमे पूरा धार्ड क यह देख्या भाइए कितना अच्छा दिख रहा है तर्ग्र कर के से गौल गौल गुमादे थोड़ा दो अच्छे से मिक्स हो जाता है तो बहुत ही बढ़िया यह दाल लगती है अप लोग जरू करें मेरे तरीके से लौकी वाली दाल बनाने के लिए आप लोग जरू ट्राइब करें बहुत ही बढ़िया लगती है तो अब हमारी लौकी वाली दाल बन करके तयार है तो फ्रेंड्स अगर एसे भी पसंद आए तो लाइक शेयर और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक कि अ झाल झाल